Hello dear student, Essence English study era में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक इंग्लिश ग्रामर के पोर्शन से Direct and Indirect Narration पर आधारित है, जो कि पिछले कार्य का शेष भाग है। अतः आज इम्पेरेटिव सेंटेंसेस से प्रारंभ होंगे। सो आइए इन सेंटेंसेस को ध्यान से समझते हैं। इम्पेरेटिव सेंटेंसेस निम्नलिखित भाव व्यक्त करते हैं। इम्पेरेटिव सेंटेंसेस निम्नलिखित भाव व्यक्त करते हैं। कमांड आदेश होता है, रिक्वेस्ट निवेदन, एडवाइस परामर्श। नंबर वन, जिन वाक्यों में कमांड का भाव होता है उनमें रिपोर्टिंग वर्ब को आस्क्ड या ऑर्डर्ड में बदल देते हैं। जैसे the teacher said get out from the class, direct है, इनडायरेक्ट हो जाएगा the teacher order to get out from the class, indirect है। अर्थात इसमें जो परिवर्तन हो रहे हैं तो आप ध्यान से देखेंगे कि इस वाक्य में, इस सेंटेंस में जो है ऑर्डर्ड आदेश का भाव प्रकट हो रहा है, सो यहाँ पर ऑर्डर्ड का प्रयोग किया गया है। Call the first witness said the जज। Call the first witness, प्रथम साक्ष्य को बुलाएँ, सेड the जज। न्यायाधीश ने कहा कि पहले जो प्रथम विटनेस है, गवाह है, उसे बुलाएँ। तो बुलाने का काम कौन करेगा? कोई सेकंड का पर्सन होगा। सो यहाँ पर जो है यू छिपा रहता है। इम्पेरेटिव सेंटेंस किसे कहते हैं? इम्पेरेटिव सेंटेंस में जो होता है यू छिपा होता है और इसमें आदेश, रिक्वेस्ट आदि जो होते हैं वो उन्हों उन्हीं से प्रारंभ होता है। अर्थात आप यह भी कह सकते हैं कि जो सेंटेंस या जो वाक्य क्रिया से प्रारंभ होता है उसे इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं। सो इस प्रकार जो है आप समझेंगे। सो आइए देखते हैं। द जज ordered to call the first witness, indirect हो जाएगा।
विशेष नंबर वन, इस प्रकार के वाक्यों में कर्ता यू छिपा रहता है, अतः कनेक्टिव टू का प्रयोग होता है। नंबर टू, जिन वाक्यों में do not का प्रयोग हुआ होता है वहाँ डू को हटाकर not to का प्रयोग किया जाता है। नंबर थर्ड, क्रिया के टेंस में परिवर्तन नहीं होता, जैसे he said to me do not laugh at me, उसने मुझसे कहा don't laugh at me, मुझ पर मत हंसो। Direct है। तो इसका जो आपका इनडायरेक्ट होगा वो इस प्रकार होगा, he asked me not to laugh at him, indirect है। और ये भी कह सकते हैं आप, he forbade me to laugh at him, indirect हो जाएगा। सो यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे कि जो सेड टू है ये do not laugh at me, अर्थात जो रिपोर्टिंग सेंटेंस, रिपोर्टिंग इस रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस है उससे ये, ये जानकारी मिलती है कि इसमें जो है कोई किसी से कुछ कह रहा है। यहाँ पर जो है आदेश का तो भाव नहीं है, ना तो रिक्वेस्ट का है और ना तो कोई एडवाइस का है। तो इसमें से कोई कह रहा है, गुस्से से कह रहा है। सो यहाँ पर हम जो साधारणतः आते हैं तो आस्कड का प्रयोग करेंगे और अगर do not लगा है तो फॉरबेड कर देंगे। सो ध्यान से देखेंगे इसको, he asked me not to laugh at him. कहने का अभिप्राय ये है कि यहाँ पर आस्क्ड सेड टू को आस्क में बदल दिया गया है और जो क्रिया है उसको टू के साथ जोड़ दिया गया है और जो प्रोनाउन चेंजिंग होते हैं वो पहले के जैसे होंगे। सो ये है डायर इनडायरेक्ट हो गया आपका। रूल नंबर टू, जिन वाक्यों में रिक्वेस्ट का भाव होता है वहाँ यदि प्लीज़ लगा है तो उसे हटाकर सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल दिया जाता है। यदि सर या मैडम का प्रयोग हुआ है तो उसे हटाकर रिस्पेक्टफुली कर दिया जाता है। जैसे number one, Mohan said to him please give me your pen. Mohan ने उससे कहा कृपया मुझे अपना पेन दीजिए। तो साधारण सा ये बात है कि इसमें जो ये इसके जो भाव मिल रहे हैं वो आपको ये बता रहे हैं कि यहाँ पर प्लीज़ लगा हुआ है, अर्थात रिक्वेस्ट कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, सेड टू को किसमें कर देंगे, रिक्वेस्टेड में कर देंगे। So Mohan requested him to give him his pen, indirect हो जाएगा। और ध्यान देंगे कि प्लीज़ को जो है क्या कर देंगे, हटा देंगे। He said sir help me, he said sir help me, उसने कहा सर मेरी मदद कीजिए। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी आपका जो रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस है उसमें ये भाव मिल रहा है कि जो वह है वह सर से क्या कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, प्रार्थना कर रहा है। अर्थात यहाँ पर हम जो है सेड टू को या सेड को रिक्वेस्टेड में कर देंगे। He requested respectfully to help him. अब ध्यान देना, जैसे देखिए आदर से कह रहा है, ठीक है, सम्मान दे करके कह रहा है, तो यहाँ पर रिक्वेस्टेड के साथ रिस्पेक्टफुली को भी जोड़ देंगे। सो ये आपका इनडायरेक्ट हो गया। कहने का अभिप्राय ये है कि जब रिक्वेस्ट में प्लीज़, सर या मैडम या इस प्रकार के जो शब्द एक्स्ट्रा आएंगे उसको, उसको हटा देंगे और इसके स्थान पर अगर उसमें जो भाव मिल रहे हैं रिपोर्टेड स्पीच में के सेंटेंस से जो भाव मिल रहे हैं उसी के अनुसार जो है हम रिक्वेस्टेड में या जो आपके ऑर्डर होते हैं, कमांड होते हैं, एडवाइस होते हैं, उन्हीं के अनुसार से जो है हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे। सो आइए देखते हैं नेक्स्ट। रूल नंबर थर्ड, जिन वाक्यों से परामर्श, परामर्श या सलाह का बोध हो वहाँ सेड टू के स्थान पर एडवाइज्ड का प्रयोग किया जाता है। कहने का अभिप्राय ये है कि अगर रिपोर्टेड स्पीच से ये आपको आशय मिलता है, ये भाव मिलता है कि यहाँ पर जो है परामर्श या सलाह दी जा रही है, तो सेड टू के स्थान पर एडवाइज्ड का प्रयोग किया जाता है। जैसे number one, the doctor said to the patient take complete rest, direct है। The doctor said, doctor ने कहा, टू the patient, मरीज से कहा, Take complete rest, take means लो, अर्थात तुम लो, कंप्लीट रेस्ट पूर्ण आराम, अर्थात पूरा आराम करो, भरपूर आराम करो। सो, यहाँ पर क्या हो रहा है, एक एडवाइस दिया जा रहा है, किसके द्वारा, डॉक्टर के द्वारा। सो, इसका जो इनडायरेक्ट हो जाएगा, the doctor advised the patient to take complete rest, indirect हो जाएगा। सो, जो हम सेड टू को है उसको एडवाइज्ड में कर देंगे। Number two, my father said do not smoke. मेरे पिताजी ने कहा, my father said, मेरे पिताजी ने कहा, do not smoke, धूम्रपान मत करो, धूम्रपान मत करो, मेरे पिताजी ने कहा। सो, देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पे भी जो है एडवाइज्ड, सलाह दी जा रही है। सो सेड टू को जो है एडवाइज्ड में बदल देंगे। सो यहाँ पर my father advised not to smoke indirect हो जाएगा। इसी प्रकार से हम जो इम्पेरेटिव सेंटेंस के जो वाक्य होते हैं, सेंटेंस जो होते हैं, उसको हम इसी प्रकार से Direct से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं। सो आइए देखते हैं exercise.
Exercise 8. Turn the following sentences into the indirect form of narration. Number 1. The king said to the people, never try to disturb me at home. राजा ने लोगों से कहा, नेवर ट्राई, कभी कोशिश ना करें, टू डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान करने, मुझे परेशान करने का कभी कोशिश ना करें, एट होम, घर पर, घर पर मुझे परेशान कभी ना परेशान करने की कोशिश करें। तो कहने का अभिप्राय ये है कि यहाँ पर नेवर ट्राई लिखा हुआ है और टू डिस्टर्ब है। सो इसको हम चेंज करेंगे। The king ordered, राजा ने आदेश दिया, the people, लोगों से, to never try to disturb him at home. कहने का अभिप्राय ये है कि अगर हम नेवर को not to में कर देंगे तो भी जो है आपके लिए प्रॉब्लम बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि Direct से Indirect में तो हो जाएगा, Direct से इनडायरेक्ट में हो जाएगा, लेकिन इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा क्योंकि हम नेवर को भूल जाएंगे। सो यहाँ पर जो है टू नेवर, नेवर का मतलब, नेवर का, नेवर का मीन्स ये हो गया कि नेवर जो है ये आपका एडवर्ब है, ठीक है, कभी। सो ये निगेटिव बनाता है आपका। सो हम इसको जो है चेंज नहीं करेंगे। सो हो जाएगा the king ordered the people to never try to disturb him at home. Second है the sage said to his followers always follow my footsteps. So इसका हो जाएगा the sage, sage means जो साधु होते हैं, साधु ने अपने अनुयायियों से कहा ऑलवेज फॉलो, हमेशा फॉलो कीजिए, हमेशा अनुसरण कीजिए, माय फुट स्टेप्स, मेरे पद चिन्हों का हमेशा अनुसरण कीजिए। सो यहाँ पर चेंज होगा इनडायरेक्ट में, the sage advised his followers to always follow his footsteps. The sage advised his followers to always follows his footsteps. अब यहाँ पर देखिए ध्यान से कि ऑलवेज को हम क्यों नहीं चेंज कर रहे हैं। अगर चेंज कर देंगे, अगर इसको हटा देंगे, टू फॉलो कर देंगे, तो आपका तो आंसर निकलेगा, लेकिन ऑलवेज का हम जब कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में, तो हम ऑलवेज जो है ये पिकअप नहीं कर पाएंगे। सो यहाँ पर ऑलवेज का ही प्रयोग करें। The master said to the servant, मालिक ने नौकर से कहा, dig a grave for me, मेरे लिए एक ग्रेव कब्र खोदो। कहने का अभिप्राय ये है कि इस रिपोर्टेड, अ, स्पीच में जो है आपका आशय निकल रहा है ऑर्डर का, आदेश देने का, क्योंकि मास्टर ने जो, मालिक ने जो है अपने सर्वेंट को ये आदेश दिया कि मेरे लिए एक कब्र खोदो। सो यहाँ पर हो जाएगा the master ordered the servant to dig a grave for him. Number 4, the servant said to his master give me some money to spend.
ध्यान से देखना है इसमें। तो the servant said, servant ने, नौकर ने अपने मालिक से कहा, गिव मी सम मनी, मुझे कुछ रुपए दीजिए, टू स्पेंड, खर्च करने के लिए। तो कहने का मीन्स ये है कि यहाँ पे कोई रिक्वेस्ट तो हो नहीं रहा है। सो यहाँ पर हम आ, आसानी से कह सकते हैं कि the servant asked कर देंगे, कहा his master अपने मालिक से, to give him some money to spend, to give him some money to spend. हम जानते हैं कि इम्पेरेटिव सेंटेंस को Direct से Indirect में बदलते समय इनके टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है और जो क्रिया होती है, मुख्य क्रिया जहाँ से आपका रिपोर्ट स्पीच या सेंटेंस प्रारंभ होते हैं, उसको हम केवल टू के साथ उसी फॉर्म में लिख देते हैं। सो, यहाँ पर आपका ये एग्जाम्पल है, the servant said to his master give me some money to spend. So यहाँ पर हो जाएगा the servant asked his master to give him some money to spend. Number five, the mother said to her son sleep early and get get up early. The mother said to her son, माता ने अपने पुत्र से कहा, स्लीप अर्ली, जल्दी सो सो जाओ, एंड गेट अप अर्ली, और जल्दी उठो, उठ जाओ। मीन्स जल्दी से सो और जल्दी से उठो। तो यहाँ पर क्या है, एक एडवाइस दे रही है, एक एडवाइस दे रही है। सो यहाँ पर हो जाएगा the mother advised her son to sleep early and get up early. Okay. Number six, a son said to his mother help me to rise early. एक पुत्र ने अपनी माँ से कहा, हेल्प मी, मेरी मदद करो, टू राइज अर्ली, जल्दी उठने में, जल्दी उठने में मेरी मदद कीजिए। सो यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहा है। ओके, सो उसने कहा, a son requested his mother to help him to rise early. Me जो है रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है वो फर्स्ट पर्सन का है, सो ये कर्ता के अनुसार चेंज हो रहा है। सो यहाँ पर हो जाएगा a son requested his mother to help him to rise early. Number seven, he said to me, sir take some serious action against this man. देखिए यहाँ पर सर लगा हुआ है, तो जहाँ कहीं आपको सर, जेंटलमैन, मैडम, ठीक है, इस प्रकार के वर्ड जो प्रयोग होते हैं जो कि एक रिस्पेक्टेबल, रिस्पेक्टेबल वर्ड होते हैं, सो इसको हम यहाँ पर हटा करके जो है क्या कर देंगे, रिस्पेक्टफुल्ली कर देंगे। क्या कर देंगे, रिस्पेक्टफुल्ली कर देंगे। और रिक्वेस्ट भी करना है, क्यों? क्योंकि आप किसी को सम्मान दे रहे हैं कोई कार्य करने के लिए, सो वहाँ पर जो है रिक्वेस्टेड का प्रयोग करेंगे और साथ ही साथ रिस्पेक्टफुल्ली का करेंगे। सो यहाँ पर हो जाएगा he requested respectfully me, he, he respect, he requested respect, respectfully me to take some serious action against, against that man. Okay, he, he requested me that, uh, sorry, to take some serious action against that man. Eight है, they said to us, gentlemen, do this work immediately and do not waste your time. They said to us, उसने, उन्होंने हमसे कहा, हम लोगों से कहा, क्योंकि अस है, ये क्या है आपका ऑब्जेक्टिव केस है, सो वी का सो ऑब्जेक्ट है। तो उन्होंने हमसे कहा, जेंटलमैन, महानुभाव, सज्जन, do this work, इस वर्क को, इस कार्य को करो, इमीडिएटली, तुरंत, and do not waste your time, और अपना समय बर्बाद मत करो। सो यहाँ पर हो जाएगा they requested respectfully us, they requested respectfully us to do that work immediately and do not waste our time. So यहाँ पर your time है, यहाँ पर हो जाएगा our time, क्योंकि ये सेकंड पर्सन है और ये सेकंड पर्सन का जो पोजेसिव केस है वो अस रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। सो यहाँ पर हो जाएगा they requested respectfully us to, to do this work immediately and do not waste your time. Okay.
We said to Malti, sister, work laboriously, laboriously and keep your family happy. We said to Malti, हमने मालती से कहा, बहन, वर्क लेबोरियसली, परिश्रम से कार्य करो, एंड कीप और रखो, your family happy, अपने परिवार को खुश रखो, सुखी रखो। तो कहने का अर्थ ये है कि यहाँ पे भाव क्या निकल रहा है, सिस्टर लगा हुआ है, सो रिक्वेस्ट भी हो सकता है और एडवाइस भी होता है, लेकिन सिस्टर, सिस्टर लगने से ये आशा हो जाता है कि यहाँ पर रिस्पेक्टफुली के साथ किया गया है। सो यहाँ पर हो जाएगा we requested respectfully Malti to work laboriously and keep her family happy. Number 10, he said to you, he said to you move a little fast please and meet my elder brother there. तो प्लीज़ लगा हुआ है, सो यहाँ पर भी रिक्वेस्टेड हो जाएगा। तो he requested you to move a little fast and meet his elder brother there. So ये था आपका indirect. 11, the man said to the woman help me madam. So आप देखेंगे कि रिपोर्टेड स्पीच में मैडम वर्ड जो है आया है, इसके वजह से इसका जो अर्थ निकलेगा वहाँ पर रिक्वेस्ट करेंगे और वो भी रिस्पेक्टफुली के साथ। ओके, तो हो जाएगा the man Requested respectfully the woman to help him. Okay, 12 है, the mouse said to the lion, if you want to give my help pay me respects. तो ध्यान देना है कि इसमें जो पे मी रिस्पेक्ट्स है ये आपका इम्पेरेटिव सेंटेंस है। If you want to get my help जो है ये आपका बाद में कनेक्टिव के साथ, इफ़ के साथ जुड़ जाएगा। सो यहाँ पर देखिए इसका हिंदी क्या होता है, the mouse said to the lion, चूहे ने शेर से कहा, if you want to get my help, यदि तुम मेरी सहायता चाहते हो तो मुझे सम्मान दो, मुझे रिस्पेक्ट्स दो। सो यहाँ पर हो जाएगा the mouse advised the lion to pay him respects if he wants to get his help. अर्थात जो यहाँ पर पे मी रिस्पेक्ट्स है, इम्पेरेटिव है, उसको टू के साथ जोड़ देंगे और if you want to get my help जो है बाद में इसको कन्वर्ट कर देंगे। सो यहाँ पर हो जाएगा the mouse advised the lion to pay him respects if he wants to get his help. Okay. 13, the policeman said to the thief, give me 50 rupees and I shall set you free. The policeman said to the thief, policeman ने, पुलिस आदमी ने जो है कहा, किससे? चोर से कहा, गिव मी 50 रुपीज़, मुझे 50 रुपया दो, and I shall set you free, और मैं तुम्हें जो है फ्री कर दूंगा, छोड़ दूंगा, स्वतंत्र कर दूंगा। सो यहाँ पर हो जाएगा the policeman advised the thief to give him 50 rupees and he shall set him free. He shall, he will हो जाएगा, he will set him free. Okay, ये आपका इनडायरेक्ट हो जाएगा। 14 देखते हैं, the dog set said to the bull, the dog said to the bull go on pulling the cart otherwise you will be beaten. तो यहाँ पर आपको जो अर्थ मिलेगा वो एडवाइज्ड का ही मिलेगा। सो हम चेंज करेंगे, the dog advised the bull to go on pulling the cart otherwise he will be beaten, he will be beaten. Okay, indirect हो जाएगा आपका। 15 है the child said to his mother, mother buy some sweets for me. अब ध्यान से देखना, देखिए यहाँ पे मदर लगा हुआ है, कहने का आशय ये है कि यहाँ पे रिक्वेस्ट ही है। ओके, तो क्या हो जाएगा, the child requested respectfully his mother to buy some sweets for him. Okay, ये आपका इनडायरेक्ट हो जाएगा। लेट का प्रयोग, लेट का प्रयोग इंपेरेटिव सेंटेंस में निम्नलिखित भाव को स्पष्ट करता है। जैसे आप कहीं आज्ञा लेते हैं, जैसे लेट मी गो, मुझे जाने दो, या let us गो, आओ हम चलें, जो प्रस्ताव होते हैं, या परामर्श जैसे होते हैं, let us go for a walk. ठीक है, तो इस प्रकार से जो है इंपेरेटिव सेंटेंस में लेट का प्रयोग होता है। सो आइए देखते हैं कि ऐसे सेंटेंसों का किस प्रकार से Direct से Indirect में परिवर्तन होता है। सो देखते हैं। Read the following sentences. Number 1, I said to my friend let me work. I said to my friend, मैंने अपने मित्र से कहा, let me work, मुझे कार्य करने दो। तो यहाँ पे कार्य करने दो अर्थात यहाँ पे जो है रिक्वेस्ट कर रहा है। ठीक है, let me जो होता है यहाँ पर क्या हो रहा है, रिक्वेस्ट का भाव प्रकट कर रहा है। सो इसका हो जाएगा I requested my friend to let me work, indirect हो जाएगा। Second, I said to Leela let us go home, direct है। सो इसका हो जाएगा I proposed to Leela that we should go home, indirect हो जाएगा। सो इस प्रकार से देखेंगे। Number third, he said to her I, uh, let us go for a walk, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा he suggested her that they should go for a walk, indirect हो जाएगा। कहने का अभिप्राय जहाँ पर आपका प्रस्ताव लगता हो, भाव अर्थ हो, वहाँ पे प्रपोज करेंगे, और जहाँ पर परामर्श हो वहाँ पर सजेस्टेड का प्रयोग करेंगे। और जो रिपोर्टेड स्पीच में आते हैं let us go for a walk जैसे हैं, सो यहाँ पर they should हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से चेंज होंगे।
दिए गए प्रथम वाक्य में रिक्वेस्ट का भाव है, अतः वहाँ सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदलकर लेट के पहले टू लगाया गया है। दूसरे वाक्य में प्रस्ताव का भाव है, अतः सेड टू को प्रपोज्ड में, प्रपोज टू में बदलकर let us को that we should में बदला गया है। तीसरे वाक्य में परामर्श का भाव है, इसलिए सेड टू को सजेस्टेड, सजेस्टेड में बदलकर let us को that they should में परिवर्तित किया गया है। विशेष, जहाँ शाउटेड का प्रयोग हुआ हो वहाँ शाउटेड को नहीं बदला जाता है। अगर इम्पेरेटिव सेंटेंस में शाउटेड का प्रयोग हुआ हो, कहने का अभिप्राय ये है कि रिपोर्टिंग वर्ब में शाउटेड आया हो सेड टू के स्थान की जगह पे या सेड के स्थान पर, तो हम क्या करेंगे, उसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। जैसे he shouted let me go, so direct है, इसका हो जाएगा indirect, he shouted to let him go, indirect हो जाएगा। एग्जाम्पल्स है, number one, I said to my friends let me work, direct है, सो यहाँ पर हो जाएगा I requested my friends to let me work. Number two, she said to me let us go home, direct है, सो देखिए लेट, let us है तो यहाँ पर हो जाएगा दैट लगा करके we should हो जाएगा। ओके, तो इसका हो जाएगा she proposed to me that we should go home, indirect हो जाएगा। सो आइए देखते हैं next exercise. Exercise ten, change the following sentences into indirect speech. So आइए देखते हैं एक्सरसाइज टेन को। Number one, we said let us read the Ramayana. तो यहाँ पे देखना है कि we said है और let us है, सो यहाँ पर हो जाएगा बी प्रपोज्ड टू that कर दीजिए, that, that we should read the Ramayana, क्योंकि, अ, जो फर्स्ट पर्सन है वो बहुवचन का है। सो यहाँ पर हो जाएगा we proposed that we should read the Ramayana. Number two, they said let us not make a noise in the classroom. They said, तो यहाँ पे भी देखना है, इसमें भी क्या है, इसमें है सजेस्टेड है, कहने का अभिप्राय यहाँ पे क्या है, परामर्श है। तो सो यहाँ पर हो जाएगा
They suggested that they should not make a noise in the classroom. Number three, I said to him let me do my homework. So यहाँ पर हो जाएगा I requested him to let, let him, let me, sorry let me हो जाएगा, क्योंकि मैंने उससे कहा मुझे अपना कार्य, अपना होमवर्क, गृह कार्य करने दो। सो यहाँ पर हो जाएगा I requested him to let me do my homework. Okay. Number four, the teacher said let the child sleep. अध्यापक ने कहा बच्चे को सोने दो। सो यहाँ पर हो जाएगा साधारणतः कह रहा है तो कहेंगे the teacher asked to let the child sleep. Number five, Gopal said let us have a cup of tea. Gopal ने कहा आइए हम एक चाय कॉफ़ी लेते हैं। तो जाहिर सी बात है इसने सुझाव दिया, प्रस्ताव कर देंगे। सो यहाँ पर हो जाएगा Gopal proposed that they should have a cup of tea, cup of tea. Number six, the prisoner said let me meet death like a man. So ध्यान से देखेंगे कि the prisoner said, जो कैदी है वो कहता है let me meet, मुझे मिलने दो, डेथ मृत्यु से, लाइक ए मैन एक मनुष्य की तरह मुझे मृत्यु से मिलने दो। सो यहाँ पे हो जाएगा the prisoner requested, the prisoner requested to let him meet death like a man. Okay, ये आपका इनडायरेक्ट हो जाएगा। Number seven, the principal said to the teacher let the student go home. अब ध्यान से देखना, इसमें जो है प्रिंसिपल जो साधारणतः बोल रहे हैं किन से, टीचर से, कि बच्चे को घर जाने दीजिए। सो यहाँ पर हो जाएगा the principal asked the teacher to let the student go home. Number eight, the boy said to the girls let us play a match tomorrow. So यहाँ पे क्या है कि आइए हम खेलें, ठीक है, आइए हम खेलें एक मैच, कल हम एक मैच खेलें, आइए हम कल एक मैच खेलें। कहने का अभिप्राय है यहाँ पर कि प्रपोज्ड किया, प्रपोज्ड किए। सो यहाँ पर हो जाएगा the boys proposed to the girls that they should play a match the next day. Tomorrow का क्या हो जाएगा? The next day. सो यह था आपका इनडायरेक्ट। आइए देखते हैं next step, exclamatory sentences. Exclamatory sentences के द्वारा निम्नलिखित भाव व्यक्त किए जाते हैं। नंबर वन, सरप्राइज या वंडर, आश्चर्य होता है। नंबर टू, जॉय या डिलाइट, हर्ष होता है। नंबर थ्री, स्वारो या ग्रीफ, दुख होता है। नंबर फोर, अप्लाउज, प्रशंसा होता है। कहने का अभिप्राय ये है कि एक्सक्लामेटरी सेंटेंस जो होते हैं उनमें ये भाव निहित होते हैं और ये इसको शो करते हैं। सो आइए देखते हैं एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेज में मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन लगा रहता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। अब इसके परिवर्तन के नियम लिख-, निम्नलिखित हैं। परिवर्तन के नियम निम्नलिखित हैं। Number one, mark of exclamation को हटाकर वाक्य को साधारण वाक्य में बदला जाता है। नंबर दो, मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन को हटा करके किसका पॉइंट, जो पॉइंट होता है फुल स्टॉप का प्रयोग किया जाता है। Number three, reporting verb said to के स्थान पर एक्सक्लेम्ड, क्राइड आउट, कन्फेस्ड जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अगर रिपोर्टेड स्पीच का जो भाव होता है उसी के अनुसार जो है एक्सक्लेम्ड लगाएंगे, क्राइड आउट लगाएंगे और कन्फेस्ड लगाएंगे। ठीक है, सो आइए देखते हैं। नंबर फोर, इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट का प्रयोग असर्टिव सेंटेंसेस की भांति होता है। नंबर फाइव, एक्सक्लेम्ड के बाद with joy, sorrow, surprise, anger या अप्लाउज जैसे शब्दों का प्रयोग आवश्यकतानुसार किया जाता है। जैसे ए है how, what, good, gracious, good heaven या ओह को हटाकर exclaimed with surprise. B hurrah या हा को हटाकर exclaimed with joy. C alas या आह को हटाकर, देखिए एलास मीन्स दुख होता है, जानते हैं, आह अरे होता है, दुख ही होता है, हटाकर एक्सक्लेम्ड विद सॉरो या ग्रीफ कर देते हैं। डी ब्रावो या वेल डन को हटाकर एक्सक्लेम्ड विद अप्लाउज का प्रयोग किया जाता है।
विद अप्लाउज का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नोट, यदि इन्वर्टेड कॉमास के भीतर ऐसे एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेज हों जिनमें हाउ या व्हाट आए तो ऐसे शब्दों को ग्रेट या ग्रेटली हाउ या व्हाट के बाद नाउन आने के आने पर उसे हाउ या व्हाट को ग्रेट में बदल दे, पर उसके बाद एडजेक्टिव आने पर ग्रेटली या वेरी में बदल दे। जैसे I said what a fine place it is, direct है, सो यहाँ पर हो जाएगा I exclaimed with joy that it was a very fine place, indirect है। He said how dark the night is, example है he said how dark the night is, indirect है। सो यहाँ पर हो जाएगा he exclaimed with surprise that the night was very dark. अब देखिए ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर जो है how dark, dark means होता है काला या अंधेरा, तो यहाँ पर क्या है एडजेक्टिव है, तो वेरी का प्रयोग करेंगे। Night was very dark, he exclaimed with surprise that the night was very dark, indirect हो जाएगा। Pooh, what a dirty child said the teacher. देखिए पूह का मीन्स होता है, इसका अर्थ होता है कि आप हेट कर रहे हैं कोई चीज़, अरे क्या चीज़ है, ठीक है। तो पूह जो होता है ये होता है हेटफुली होता है। सो यहाँ पर हो जाएगा the teacher exclaimed hatefully that the child was very dirty. अब देखिए चाइल्ड जो है आपका नाउन है, how what, what a dirty child, तो व्हाट के बाद क्या लगा है, ए डर्टी लगा, एडजेक्टिव लगा है। तो एडजेक्टिव जो होता है उसके बाद हम क्या करेंगे, वेरी का प्रयोग करेंगे। सो यहाँ पर हो जाएगा the teacher exclaimed hatefully that the child was very dirty, indirect हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप।
Read the following examples. She said thank you, direct है, सो यहाँ पर हो जाएगा शी थैंक्ड हिम, इनडायरेक्ट हो जाएगा। Number two, he said hello where are you going, direct है, सो यहाँ पर हो जाएगा, देखिए हेलो जो है ग्रीटेड है, ग्रीटेड मीन्स क्या होता है, आप किसी को अभिवादन कर रहे हैं। सो यहाँ पर हो जाएगा he greeted me and asked where I was going, indirect हो जाएगा। नंबर थ्री है Ram said oh that I were a child again. Ram ने कहा ओ अरे, ओ मीन्स, अ, हे आप कह सकते हैं, जिसे कोई तो होता है कि मतलब विश करना होता है। सो यहाँ पर that I were a child again direct है। राम विश्ड दैट इफ़, देखिए इफ़ यहाँ पे है क्योंकि यहाँ पर जो है आई वेयर होता तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इफ़ लगा देंगे, he had been a child again. He wished if भी कर सकते हैं और दैट भी कर सकते हैं। Number four, the principal said well done, direct है। The principal exclaimed with admiration, admiration प्रशंसा, या अप्लाउज भी कर सकते हैं, लेकिन एडमायरेशन, एडमायरेशन कर लीजिए। That we had done well, so यहाँ पर अप्लाउज भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर हो गया है ये इनडायरेक्ट में the principal, the principal exclaimed with admiration that we had done well, indirect हो गया। Exercise 11, turn the following sentences into indirect form of narration. Number 1, the farmer said how pleasant the day is, direct है। तो ध्यान से देखना है कि हाउ प्लीजेंट है, कितना सुहावना, सुहावना जो है ये क्या है, एडजेक्टिव है, सो वेरी का प्रयोग करेंगे तो हो जाएगा the farmer exclaimed with surprise that the day was very pleasant, indirect. Number 2, the boy said hurrah I have secured first class marks, direct है। तो यहाँ पर क्या है, हुर्रा है तो एक्सक्लेम्ड विद जॉय हो जाएगा। The boy exclaimed with joy that he had secured first class marks, indirect हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट।
Number three, she said alas I have lost my purse, direct है। तो देखिए यहाँ पर अलास है तो हम क्या करेंगे, सॉरो या ग्रीफ का प्रयोग करेंगे। देखिए आप रिपोर्टेड स्पीच के जो सेंटेंस होते हैं उसके भाव के अनुसार ही रिपोर्टिंग वर्ब जो है एक्सक्लेम्ड या जो भी हैं आपके exclaimed with joy, exclaimed with sorrow का प्रयोग करेंगे, क्राइड आउट का प्रयोग करेंगे, कन्फेस्ड का प्रयोग करेंगे। सो इस प्रकार प्रयोग करेंगे। तो she exclaimed with sorrow that she had lost, lost her purse, indirect हो जाएगा। Number four, the merchant said ah I have suffered a great loss this year, direct है। The merchant, तो इसका हो जाएगा the merchant exclaimed with grief that he had suffered a great loss that year. ध्यान से देखेंगे कि इस सेंटेंस में, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो है असर्टिव सेंटेंस के भांति ही जो है, अ, जो रिपोर्टर्स, रिपोर्टेड स्पीच जो सेंटेंस होते हैं उनमें परिवर्तन करेंगे। Okay, number five, the teacher said bravo well done, direct है। देखिए वेल डन मीन्स अच्छा किए, ब्रेवो बहादुर। The teacher exclaimed with applause, प्रशंसा से कहा ना उसने, चिल्लाया या कहा, that I had done well. So the teacher said bravo well done, तो यहाँ पे क्या किससे कहा, मुझसे ही कहेगा। तो यहाँ पे कहेंगे the teacher exclaimed with applause that I had done well या he had done well, means जिसे ही आप यहाँ पर जो है, अ, ऑब्जेक्ट मानेंगे सो उसके अनुसार चेंज कर देंगे, चाहे फर्स्ट पर्सन में कीजिए या थर्ड पर्सन में करेंगे, ठीक है। Number six, they said what an excellent idea, direct है। सो इसका हो जाएगा they exclaimed with surprise that was a great excellent idea, indirect हो जाएगा। तो ध्यान देना है इसमें कि अगर जो है क्या आता है, एडजेक्टिव आता है व्हाट के बाद, तो ग्रेट या वेरी का प्रयोग करेंगे, ठीक है।
सो देखते हैं seven, they said how shady the tree is, direct है तो हाउ सैडी है, सैडी मीन्स होता है जो घना होता है, तो घना क्या है, एडजेक्टिव है। सो यहाँ पर हो जाएगा they exclaimed with surprise that the tree was very shady, indirect हो जाएगा। Number eight, the player said what a fine kick, direct. So यहाँ पर हो जाएगा Indirect इसका हो जाएगा the players exclaimed with joy that was a great fine kick, indirect हो जाएगा। आइए देखते हैं next. Number nine, Ram said to me bravo your performance is praiseworthy. Ram said to me bravo your performance is praiseworthy, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा बहादुर है तो क्या हो रहा, अप्लाउज का प्रयोग करेंगे। Ram exclaimed with applause me that my performance was praiseworthy, indirect. Number ten, you said how beautiful the Taj Mahal is, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा you exclaimed with surprise that the Taj Mahal was very beautiful, indirect हो जाएगा। नंबर इलेवन है he said nonsense I don't like it, direct है। सो यहाँ पर नॉनसेंस है तो हेट का या एंगर का प्रयोग करेंगे। He exclaimed with anger that I did not like it, I didn't like it हो जाएगा। ऑप्टेटिव सेंटेंसेज, ऑप्टेटिव सेंटेंसेज में इच्छा या प्रार्थना का भाव निहित होता है। इस प्रकार के वाक्यों का प्रारंभ प्रायः मे से होता है, जैसे may God bless you, may God help you, may you live long. कभी-कभी बिना मे का प्रयोग किए भी वाक्य किसमें, ऑप्टेटिव सेंटेंस में प्रारंभ हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। जैसे good bye Ram, long live my mother. Optative sentence को इनडायरेक्ट में बदलते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर वन, आशय के अनुसार रिपोर्टिंग वर्ब में विश्ड कर्स्ड या प्रेड आदि का प्रयोग किया जाता है। कहने का अभिप्राय ये है कि यदि आपका ऑप्टेटिव सेंटेंस है तो उसमें क्या करेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब को रिपोर्टेड स्पीच के आशय के अनुसार सेड टू को, ठीक है, किसमें चेंज कर देंगे, विश्ड में, इच्छा में, कर्स्ड में, अभिशाप में, प्रेड में, प्रार्थना में आदि में क्या कर देंगे हम, चेंज कर देंगे। सो ये ध्यान रखना है आपको कि ऑप्टेटिव सेंटेंस जो होते हैं वो ये इच्छा, प्रार्थना या कर्स्ड या अभिशाप, ठीक है, ये जो है भाव स्पष्ट करते हैं।
Number two, mark of exclamation, विस्मयादिबोधक का चिन्ह हटा दिया जाता है। नंबर थ्री, मे को माइट में परिवर्तित कर दिया जाता है। Read the following example, read the following examples. Number one, they said long live the king, direct है, वे कहें लॉन्ग लिव दीर्घायु हो, the king राजा दीर्घायु हो। सो यहाँ पे क्या हो रहा है, विश्ड हो रहा है, इच्छा कर रहे हैं, इच्छा प्रकट कर रहे हैं। So they wished that the king might live long और they prayed for the king's long life, indirect हो जाएगा। Number two, he said to me may you live long, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा they blessed me that I might live long, indirect हो जाएगा। ओके, देखिए यहाँ पर आई, आई क्यों हो गया है, आई चूंकि ये हो गया है क्योंकि जो रिपोर्टेड स्पीच का यू है, करता है, वो किसके अनुसार चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार। क्यों? क्योंकि जो रिपोर्टेड स्पीच का जो कर्ता यू है वो सेकंड पर्सन का है और सेकंड पर्सन का कर्ता जो है रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। सो यहाँ पर I might live long indirect हो गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट।
Number third, he said to me may God help you, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा, देखिए यहाँ पर क्या है, ये और प्रार्थना कर रहे हैं। सो यहाँ पर हो जाएगा he prayed for me, he prayed for me that God might help me, indirect हो जाएगा। Number four, he said to me may you die, he said to me may you die, तुम मर जाओ, अर्थात यहाँ पर क्या है, कर्स है, अभिशाप है, श्राप दे रहा है। सो यहाँ पर हो जाएगा he cursed that I might die, indirect हो जाएगा। Number four, number five, she said may you have a happy journey, direct है। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, she wished that I might have a happy journey, indirect हो जाएगा। सो हम मे को माइट में कर देंगे, ठीक है, और भाव के अनुसार जो है कर्स्ड, विश्ड, प्रेड आदि का प्रयोग करेंगे। Turn the following sentences into indirect form of narration. Means ये है कि ये एक्सरसाइज है, इसको किस में करना है, इनडायरेक्ट में करना है। सो, पहला देखते हैं, Ram said to Mohan may you pass your whole life happily. तो यहाँ पर देखिए भाव क्या निकल रहा है रिपोर्टेड स्पीच से। रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस से ये भाव निकल रहा है कि यहाँ पर जो है ब्लेस्ड, अर्थात ये आशीर्वाद दिया जा रहा है। तो क्या हो जाएगा, Ram blessed Mohan that he might pass his whole life happily, indirect हो जाएगा। Number two, they said to us may you get success in your work, direct है। सो यहाँ पर हो जाएगा they blessed us that we might get success in our work, indirect हो जाएगा। सो इसी प्रकार से हम ऑप्टेटिव सेंटेंस जो भी होते हैं उसके भाव के अनुसार, रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस जो होते हैं उसके भाव के अनुसार सेड टू को हम चेंज करेंगे। जो मेन होता है ये यही होता है कि आप जो है कम से कम उस सेंटेंस का हिंदी आपको भाव जो उसका होता है उसको समझ में आना चाहिए, तभी आप जो है इसको आसानी से कर पाएंगे। सो आइए देखते हैं नेक्स्ट।
Number third, the old lady said to the boys, may you attain success after success in life. Direct है। तो यहाँ पे भी क्या है, आपका आशीर्वाद ही है। कोई जो बड़े बुजुर्ग होते हैं या जो बड़े होते हैं वो क्या कर रहे हैं, आपको आशीर्वाद कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए भाव को समझिएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा the old lady blessed that the boys that that they might attain success after success in life, indirect हो जाएगा। Number four, the farmer said to the school teacher, good evening sir, please teach my son from today. तो देखिए यहाँ पर क्या है, जब गुड मॉर्निंग आ जाता है तो हम क्या करेंगे, इसको ग्रीट, ग्रीटेड में कर देंगे, ठीक है, क्योंकि आप ग्रीट कर रहे हैं। सो यहाँ पर हो जाएगा the farmer greeted the school teacher and asked to teach his son from that day, आपका ये इनडायरेक्ट हो जाएगा। Number five, the soldier said to the captain, good evening sir, would you help me a little. Direct है। The soldier bade good evening the captain and said that, if भी लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे जो है आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है, क्योंकि आप मेरी हेल्प, थोड़ा हेल्प कर सकते हैं, करेंगे, अर्थात यहाँ पे जो है इफ़ लगाएंगे। If he would please help him a little, indirect हो जाएगा। He said to his elder sister, good day, do you want to visit our home today, direct है। सो यहाँ पर भी हो जाएगा he bade good day his sister and said if she wanted to visit his home that day, indirect हो जाएगा। ओके, सो आइए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए यहाँ पर क्या है कि जब आपको good morning, good day, good night हो तो यहाँ पर हम बेड का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? बेड का प्रयोग करेंगे, ठीक है। So he bade good day his sister and said if she wanted to visit his home that day, indirect हो जाएगा।
Number seven, Govind said to his servant may you go to hell, you have incurred a heavy loss to me. So देखिए यहाँ पर आपको रिपोर्टेड स्पीच से ये आशय मिल जाएगा, ये भाव मिल जाएगा, अर्थ मिल जाएगा कि इसमें क्या हो रहा है, अभिशाप दे रहा है। ठीक है, गोविंद जो है अपने सर्वेंट से कहा may you go to hell, तुम नर्क में जाओ, तुम बाहर में जाओ। You have incurred a heavy loss to me, तुमने मुझे जो है बहुत बड़े, अ, लॉस में, नुकसान में पहुंचा दिया है या कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, कर्स कर रहा है। सो यहाँ पर हो जाएगा Govind cursed his servant that he had incurred a heavy loss to him, indirect हो जाएगा। Number eight, you said to me if I had been a prince I should have given you all that you want. देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि तुमने मुझसे कहा यदि तुम एक राजा होते, आई तो I should have given you all that you want, मैं तुमको वो सब कुछ देता जो तुम चाहते। तो कहने का अभिप्राय क्या है कि अगर यू तुम होते, ठीक है, तो यहाँ पर उसी के अनुसार हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा you wished, तो यहाँ पे विश है क्योंकि if I had been a prince, यदि मैं एक क्या होता, एक राजा होता, तो उसी के अनुसार हम क्या करेंगे, विश्ड में कर देंगे इसको। You wished me and said that, said that हटा दीजिए, इफ लगा दीजिए, कोई बात नहीं है। If you were a prince you should have given me all that I want, जो मैं कुछ चाहता तुम मुझे क्या करते, तुम मुझे देते। ठीक है, सो यहाँ पर आपका ये इनडायरेक्ट हो जाएगा। Number nine, I said to him were I a prince I would have enjoyed an air trip to Paris. देखिए मैंने उससे कहा वेयर I ए प्रिंस, यदि देखिए वेयर है, क्या मैं एक राजा होता, अर्थात मैं एक राजा होता, I would have enjoyed, तो मैं इंजॉय करता, एन एयर ट्रिप, एक एयर ट्रिप का, टू पेरिस, पेरिस का। सो यहाँ पे क्या ये विश कर रहा है, ये इच्छा है उसकी। सो यहाँ पर हो जाएगा I wished him if I were a prince तो देखिए काम लगा तो हो गया। I would have enjoyed an air trip to Paris, indirect हो जाएगा। टेन नंबर है, the teacher said to the servants may you all secure first class marks in the examination. Okay, the teacher said to the servants, servants, servants नहीं कहेंगे यहाँ पे, आप कर, कह लीजिए इसको द स्टूडेंट्स कर लीजिए, स्टूडेंट्स हो जाएगा, सर्वेंट्स नहीं। The teacher said to the students may you all secure first class marks in the examination. So यहाँ पर क्या हो जाएगा, the teacher wished the students that they might all secure first class marks in the examination, indirect हो जाएगा। ओके, सो आइए देखते हैं नेक्स्ट। सभी विद्यार्थियों से अनुरोध है कि Direct and Indirect Narration में भिन्न भिन्न नियम हैं, कुछ वर्ड स्वतः ही जुड़े होते हैं, अतः सभी को अच्छी तरह याद रखें तथा नियमों का सही प्रयोग करें। पहले प्रश्नों को समझें, फिर उत्तर लिखने का प्रयास करें। अगले वीडियो में सभी प्रकार के एक्सरसाइज को Direct से Indirect में कन्वर्ट करा दिए जाएंगे। धन्यवाद। From essence english study era से। सो, आपको ये भी सूचित किया जाता है कि बाय मिस्टेक कहीं-कहीं जो प्रिंट किए जाते हैं वो मिस्टेक हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर इसमें आपको मिस्टेक लगे कुछ तो आप, अ, बुक्स को देख करके सही कर लीजिएगा। धन्यवाद।